हे गाईस आज हम आए हैं काफी इंटरस्टिंग टोपी के साथ इस वीडियो में हम जानेंगे वैग्यानी को द्वारा खोजे गए एक नए सूपर अर्थ के बारे में जहां जीवन और जाना दोनों संभव हैं जो दिखने में प्रिथवी की तरह ही है आज की तकनीक के अनुस के होते हैं जहां प्रिथवी के सामान जीवन होने के संभाव ना होती है पर ये ग्रह वजन में बर्फिल ये ग्रह नैप्टून से भी कम होते हैं तो हाल ही में नासा की एजनसी टैस यानी ट्रांजिस्टिंग एग्जो प्लेनेट सर्विस एडलाइट ने सबसे पहले दो रहे हैं या सूपर अर्थ एल पी एट नाइंटी नाइन सी और टी यो आई वन फोर्टू फाइफ टू बी को खोज निकाले हैं जो अनुमान लगाया जा रहा है कि इनका वायू मंडल सत्य है ताप मान सब प्रिथवी की तरह है साथ ही यहां पानी होने की संभाव ना भी ह इससे पहले भी वैज्यानिकों ने 57 प्रिथवी जैसे ग्राओं की खोज की जिने हम सूपर अर्थ बुलाते हैं पर दिक्कत उन तक पहुँचने की है क्योंकि वे सबी 500 प्रकाश वर्क से भी अधिक दूरी पर हैं यही कारण है कि यह ग्राय कुछ खास है बात करें सूपर अर्थ LP 899C की तो यह प्रिथवी से 40% जादा बड़ा है यह ग्राय प्रिथवी से के वल 105 प्रकाश वर्क की दूरी पर है हमारे यानों को मार्स यानी मंगल ग्राय पर पहुचने में सिर्फ 7 महीने का समय लगा जो की 5 प्रकाश वर्क की दूरी पर है जिसके अनुसार हमें सिर्फ प्रिथवी से 11 वर्ष का समय लगेगा इन ग्रायों तक पहुचने में क्यों इस फैक्ट ने हिला डाला ना यह ग्रह अपने तारे की प्रिक्रमा सिर्फ सड़े आठ दिन में पूरी कर लेता है जैसे कि प्रिथवी 364 दिन लगाते अपने सुरिय की प्रिक्रमा में यह ग्रह IP 899 नाम के तारे की प्रिक्रमा करता है साथ ही इस ग्रह और तारे में सिर्फ 3.7 मिलियन मील की दूरी है जबकि प्रिठ्वी से सुरिय की दूरी तिरान में मिलियन मील की है सबका सवाल अब ये है कि अगर यह ग्रह अपने तारे के इतने पास है तो इसका तापमान असामानने क्यों है तो बता दे कि यह तारा सुरिय के मुकाबले आकार में 6.5 गुना छोटा है साथ ही इसका तापमान सुरिय के तापमान के मुकाबले आदा है यही वज़े है कि इस ग्रह पर जीवन संभव है परन्तु बात करे ग्रह T.O.I.1452 की तो यह एक पत्रीला गरह है जो की प्रिच्वी की तरह ही है परन्तु इसकी डैंसिटी, मास और रेडियस यानि घन अतुष, द्रवयमान और त्रिजा प्रिच्वी से बिन है तो इस सूपर अर्थ के बारे में आपकी रख क्या रहे है और वीडियो आपको कैसी लगी है कमेंट बोक्स में बताईए साथ ही वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करें ना भूलिए धन्यवाद